नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त महाराश टेट वूड मैथेमेटिक्स चप्ट नमबर त्री HCF and LCM, उसमें प्रैक्टिस सेट 13 क्वेशन नमबर वन, फाइड दे LCM 12 और 15 अब LCM फाइड करने से पहले आप सभी को अनुरद है कि चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक शेर करें और बेल आइकाउन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के निटिफिकेशन मिल जाए अब देखें, फाइड दे LCM LCM फाइड करना है 12 और 15 का तो इसके पहले हमने एक पांच वीडियो की सिरीज ली है जिसमें HCF और LCM Part 1, Part 2 ऐसे Part 5 तक वीडियो है आप वो पहले देख सकते हैं जिससे कि मतलब HCF और LCM के सभी कंसेप्ट उसमें मैंने एक्स्प्लेंड की है तो अब देखें यहाँ पे 12 और 15 इन दोनों का हमें LCM Find करना है तो 12 और 15 को हमें यहाँ पे vertically आरेंज करना है तो vertically मतलब 12 और 15 को लिखना horizontally है लेकिन इसे हम vertically arrangement से LCM Find करेंगे अभी हमें 12 और 15 इन दोनों नंबर को जिस नंबर से डिवाइड होगा ऐसे नंबर हमें Find करना है जिस नंबर से इन दोनों को डिवाइड होगा तो जो प्राइम नंबर से हैं वो Find करना होता है 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 यह जो प्राइम नंबर से है इन में से सबसे पहले 2 से चेक करना है दोनों को डिवाइड होता है या नहीं फिर 3 से चेक करना है फिर 5 से 7 से अगर जिस किसी नंबर से डिवाइड होता है तो उससे पहले डिवाइड करना है फिर और एक बार बाद में और देखना है कि दुसरे नंबर से डिवाइड होता है या नहीं तो 2 से डिवाइड नहीं हुआ तो फिर 3 से करना है 3 से नहीं होता है 5 से नहीं हो आ तो 7 से चेक करिए जिस नमबर से होता है उन से हमें divide करना है अब देखें 12 इवन नमबर है 2 और 5 और नमबर है तो इन दोनों को 2 से divide नहीं होगा क्योंकि यहां पर 5 है तो अब 3 से चेक करना है 3 की divisibility test है unit place मतलब सभी जो digits है उनकी addition करिए 1 प्लस 2 3 3 को डिवाइड होता है 3 से तो इसे भी डिवाइड होगा 5 प्लस 1 6 तो इस 15 और 12 और 15 यह आसान नमबर है जिसे कि हम easily bind कर सकते हैं कि 3 से इन दोनों को divide होगा या नहीं होगा तो 3 4 जा 12 3 5 जा 15 अब 4 और 5 ऐसे नमबर है कि जिनको 1 चोड़ कर किसी भी नमबर से डिवाइड नहीं होगा फिर हमें इसके बाद लिखना है LCM जब तक दोनों को divide होगा तब तक हमें divide करना है जब अब नहीं हो रहा है तो वहाँ पे हमें रुख जाना है तो इसके बाद यहां का जो नमबर है और यहां के जितने भी नमबर से है इन सभी को हमें यहां पे LCM में लिखना है 3 into 4 into 5 3 into 4 12 12 into 5 60 तो LCM of 12 and 15 is 60 12 और 15 का LCM 60 है सेकेंड कुशन देखे 6, 8 और 10 तो तीनो नमबर को कौन से नमबर से डिवाइड होगा देखें इवन नमबर तीनो नमबर से है तो 2 से इन तीनो को डिवाइड होगा तो हमें 2 से डिवाइड करना है 2 2, 3 जा 6 2, 4 जा 8 2, 5, 0, 10 अब इसके बाद 3 और 5 और 4 इन तीनो को तीनो को किसी भी नमबर से डिवाइड नहीं होगा तो हमें क्या करना है जागर 3 या 3 से ज़्यादा नमबर से है तो पहले तीनो को डिवाइड करो तीनो को डिवाइड हो चुका तो उसके बाद अगर तीनो को डिवाइड नहीं हो रहा है तो उसके बाद हमें दो दो numbers को divide करना है 3 और 4 को भी किसी number से divide नहीं होता और 4, 5 को भी नहीं होगा और 3, 5 को भी किसी number से divide नहीं होगा तो अब 3, 5 को भी किसी number से divide नहीं होगा तो अब 3, 5 को भी किसी number से divide नहीं होगा तो अब 3, 5 को भी किसी number से divide नहीं होगा तो ये LCM में होगा 2 into 3 into 4 into 5 3 into 4 into 5 तो 2 into 3 यहाँ पर होगा 6 6 into 5 करिए 30 into 4 करिए 120 3 into 4 12 और यह जरू हमें ही यहाँ पर लिखना है 120 फिर मतलब 5 से फिर 4 को multiply करना है next question में है 18 और 32 18 और 32 इन दोनों नमबर्स को कौन से नमबर से डिवाइड होता है देखिए इन दोनों को 2 से डिवाइड होगा इवन नमबर्स हैं तो 9 जा 18, 2 जा 2, 2 6 जा 12 अब 9 और 16 इन दोनों नमबर्स को 1 चोड़ कर किसी भी नमबर से डिवाइड नहीं होगा अब देखे 9 को 3 से होता है 16 को नहीं होगा 16 को 2 से डियाइड होता है 9 को नहीं होगा 4 से होता है लेकिन इसको नहीं होगा तो 4 से हमें डियाइड नहीं करना है क्योंकि प्राइम नंबर से लेना है सिर्फ तो अब नहीं हो रहा है डियाइड तो ये 2 और ये 9 और 16 तो यह LCM में हाँ पर हमें लेना है 2 x 9 x 16 अब दिखे 16 x 2 पहले इन दोनों का multiply करें 32 x 9 फिर 9 से multiply करें 9 x 18 बरो 1 9 x 3027 प्लस 128 288 तो हमें LCM लेकना है 288 नेक्स्ट जो question है वो है देखे 10 15 और 20 अब हमें इन तीनों numbers को कौन से number से divide होता है उससे पहले divide करना है तो देखे 2, 3, 5, 7, 11 यह prime numbers है तो इनमें 2 से देखे इन तीनों को divide नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर 5 है तो 2 से divide नहीं हो रहा है तो अब 3 से check करना है 10 को 3 से नहीं होता तो 5 से check करना है 5 के table में 3 नमबर से हैं तो अभी 5 से हमें divide करना है 5, 2, 10, 5, 3, 15, 5, 4, 20 अब इसके बाद 3 नमबर को कौन से number से divide होता है वो check करना है 5 के बाद अब कोई भी number ऐसा नहीं है जिससे इन 3 नमबर को divide होगा 1 चोड़ कर अब अगर तीनों को नहीं हो रहा है तो दो numbers को देखना है 2 और 3 को 2 से divide होता है क्या नहीं होगा 3, 4 को होगा क्या नहीं होगा 2, 4 को इन दोनों को 2 से divide होता है तो अब इन दोनों को हमें 2 से divide करना है तो 2 से divide करें 2 और 2, 3 को as it is लेकर रखिए और 2, 2 जा 4 ये step आप ध्यान रखिए कि तीनों number को अगर divide नहीं हो रहा है तो हमें इन दो, इन दो या इन दोनों में से किसी भी एक pair को अगर किसी number से divide होता है तो उनको divide करना है अब देखिए इन दोनों को भी हो रहा है अगले step में फिर इन दोनों को करिए divide तो ऐसे divide करते रहना है अब 1, 3, 2 इन तीनों numbers को किसी भी numbers से divide नहीं होगा तो यह numbers और यह सभी हमें LCM में factor के तरुपे लेना है 5 into 1 1 तो नहीं लेना है जरुवत नहीं 3 into 2 3 into 2 तो 5 into 2 10 3 into 2 6 6 into 10 60 answer आएगा तो हमें लिखना है LCM of 10, 15 and 20 is 60 Next numbers है 45 और 86 अब इन दोनों numbers को कौन से number से divide होता है वो हमें check करना है इन में से 2, 3, 5, 7, 11, 13 इन प्राइम नमबर से अब कहां तक देखना है 86 के पास मतलब इसके आगे जो perfect square है 10 का square है 100 तो 10 तक के प्राइम नमबर से ही लेना है हमें यहां पे 7 तक ही check करना है उसके आगे हमें नहीं करना है तो अगर यहां तक किसी नमबर से divide नहीं हो रहा है दोनों को तो किसी भी नमबर से आगे भी divide नहीं होगा अब देखिए 5 और 6 तो दोनों नमबर से इवन नहीं है यह है लेकिन यह नहीं 2 से divide नहीं होगा दोनों को 3 से 4 प्लस 5 नहीं इस नमबर को 3 से divide होगा लेकिन 8 प्लस 6 14 14 को 3 से divide नहीं होता तो इस नमबर को 3 से divide नहीं होगा इनिट प्लेस में यहां पर 5 है लेकिन यहां पर 0,5 नहीं है तो 5 से भी नहीं होगा 7 से चेकना है 7 से 45 को डिवाइड नहीं होगा 7,6,42 7,7,49 तो इन दोनों नंबर्स को आप 1 चोड़कर किसी भी नंबर्स से डिवाइड नहीं होगा तो यह दो नंबर्स जो हैं वो को प्राइम नंबर्स हैं अगर को प्राइम नंबर्स हैं तो उनका जो LCM आता है वो आता है उन दोनों नंबर्स का मल्टिप्लिकेशन तो LCM हमें अब देखे जब तक हम डिवाइड करते रहेंगे तो यह भी numbers और यहाँ पर भी जाते हैं वो ही number हमें लेने तो यहाँ के जो last number है वो अभी first में है तो अब इनका भी हमें multiply करना होगा 45 into 86 अब इनका multiplication आप करिए 86 into 45 5 से multiply करें 5, 6, 30, 22, 3, 85 40 plus 3, 43 4, 6, 24 यहाँ पर 2, 4 8, 32 plus 2 34 4 तो अब इनका addition करिए यहाँ पर 3,870 जो है वो LCM होगा तो हमें यहाँ पर लिखना है LCM of 45 and 86 is 3,870 next जो numbers हैं 15, 30 और 90 अब 2 से इन तीनों numbers को divide नहीं होगा क्योंकि 15 को नहीं होता फिर उसके बाद 3 3 से इन तीनों numbers को divide होता है तो हमें 3 से divide करना है 3, 5, 15 3, 3, 3, 0, 0 3, 3, 9 3, 0, 0 अब 5 से भी इन तीनों numbers को divide होता है तो 5, 1 जा 5, 5, 2 जा 10 5, 6 जा 30 अब यहाँ पर रहेगे 1, 2, 6 तो 2 और 6 इन दोनों को 2 से divide होता है तो हमें 2 से divide करना है 1 as it is रखिए फिर 2, 1 जा 2, 2, 3 जा 6 अब 3, 1, 1 रहेगे तो यहाँ पर आप किसी number से divide नहीं होगा तो हमें LCM यहाँ पर लिखना है 3 into 5 into 2 3 into 5 into 2 मुदली प्लैट बाइ 1 into 1 लिखने की जरूरत नहीं है 3 तो 5 into 2 10 होगा 3 into 3 9 into 10 यहाँ पर होगा 90 तो हम लिख सकते हैं LCM of 15, 30 और 90 is 90 अब यहाँ पर देखे तीनों number जो हैं वो 15 के table में 15 to the 30 15 से 6 to 90 अगर किसी number के table में अगर numbers है 3 या 3 से ज़्यादा तो उन table में मतलब सबसे जो smallest number होता है वो उनका highest common factor होता है HCF होता है और जो greatest number होता है वो LCM है या नहीं वो चेक करने के लिए इन सभी numbers को मतलब सभी numbers के table में वो है या नहीं वो चेक करना है अब देखे 15 से 90 को डियाड होता है तो अब यहाँ पे हर बार ऐसा नहीं होगा कि इसके table में जो सभी number से उनमें सबसे greater LCM ही होगा यहाँ पे है लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा कि सबस 15, 2, 30, 15, 3, 45 15, 4, 90, 15, 5, 105 अब अगर 30, 15 और हम 105 यह 3 numbers लेते हैं तो इनमें जो greater number है 105 उसको 30 से divide नहीं होता तो 105 यह LCM नहीं होगा तो ठीक है अब तक जो question है LCM के हमने 6 तक ले लिये हैं तो उसके आगे और 3 questions है LCM के वो next video में 3 questions और 2 question है जो की एक property है HCF into LCM is equal to product of 2 numbers तो वो हम अगले वीडियो में लेंगे ठीक है thank you